नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे YouTube channel में। आज के वीडियो में एक ऐसा घरेलू नुस्खा बताने जा रहा हूँ। यह नुस्खा आपके चेहरे के कालेपन को दूर कर देगा, साथ ही आपके चेहरे को बेदाग व सुंदर बनाएगा। दोस्तों, हम देखते हैं कि जिनकी त्वचा व चेहरा काला होता है वह अपने चेहरे को गोरा बनाने के लिए बाज़ार से महंगे ब्यूटी प्रोडक्ट का इस्तेमाल करते हैं। जो यह ब्यूटी प्रोडक्ट होते हैं वह चेहरे को गोरा करने के बजाय काला करने का काम करते हैं। सच माने तो अपने चेहरे को गोरा बनाने के लिए आप घरेलू प्रोडक्ट का उपयोग कर सकते हैं। हमारे घर व रसोई में कई ऐसे उपाय हैं जिनकी मदद से अपनी त्वचा के रंग में फ़र्क ला सकते हैं। इसके लिए आपको ज़्यादा पैसे खर्च करने की आवश्यकता नहीं है। हम जानते हैं कि आज की व्यस्त दिनचर्या में इस तरह के उपायों का उपयोग करने के लिए आपके पास समय नहीं है। यह ऐसे उपाय हैं जिनकी मदद से कम समय में चेहरे को गोरा व गोरी त्वचा पा सकते हैं। जानते हैं काले से gora hone ke gharelu upay के बारे में। और दोस्तों, यह जो उपाय है यह बिल्कुल प्राकृतिक है, इसके कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। इसके लिए आपको प्लास्टिक की एक खाली कटोरी की आवश्यकता होगी या स्टील की एक खाली कटोरी की आवश्यकता होगी। और इसमें सबसे पहले जिस चीज़ को ऐड करना है दोस्तों, यह है बेसन, जो कि आसानी से आपको मार्केट में उपलब्ध हो जाएगा या रसोई घर में भी उपलब्ध हो जाएगा। दोस्तों, बेसन का प्रयोग हम भारतीय लोग प्राचीन समय से ब्यूटी प्रोडक्ट के तौर पर उपयोग करते आ रहे हैं। बेसन में कुछ ऐसी प्रॉपर्टीज़ पाई जाती हैं जिससे आपका चेहरा सुंदर दिखाई देता है, चेहरे का कालापन दूर होता है और आपका चेहरा बेदाग दिखाई देता है। बेसन में कुछ ऐसी प्रॉपर्टीज़ भी और होती हैं जिससे आपके चेहरे पर पिंपल्स, रिंकल्स, झुर्रियों की समस्या ख़त्म होती है, डलनेस की समस्या ख़त्म होती है, कालापन ख़त्म होता है और आपका चेहरा जवान और खूबसूरत दिखाई देता है। तो लगभग आपको एक चम्मच के बराबर इसमें बेसन को लेना है। इसमें जो अगली चीज़ आपको प्रयुक्त करनी है दोस्तों, यह है खाने वाला नमक। यह भी आपको आसानी से मार्केट में उपलब्ध हो जाएगा। दोस्तों, खाने वाले नमक में ब्लीचिंग प्रॉपर्टीज़ पाई जाती हैं जिससे यह आपके चेहरे को सुंदर बनाने में मदद करता है, आपके चेहरे के कालेपन को दूर करता है खाने वाला नमक। इसके अलावा यह आपके चेहरे से पिंपल्स, रिंकल्स, झुर्रियों की समस्या को भी ख़त्म करता है नमक। और नमक आपके चेहरे पर जो कालापन छा जाता है या जो प्रदूषण जमा हो जाता है या जो गंदगी जमा हो जाती है या जो मैल जमा हो जाता है, नमक इन सभी प्रकार की समस्याओं से निजात दिलाता है। तो लगभग आपको थोड़ी सी मात्रा में एक चुटकी के बराबर या दो चुटकी के बराबर इसमें नमक को ऐड कर देना है। इसमें जो अगली चीज़ आपको प्रयुक्त करनी है दोस्तों, ये दोस्तों गुलाब जल है जिसे रोज़ वाटर के नाम से जाना जाता है। दोस्तों रोज़ वाटर में कुछ ऐसी प्रॉपर्टीज़ पाई जाती हैं जिससे आपका चेहरा सुंदर दिखाई देता है, चेहरे का कालापन दूर होता है, चेहरा खूबसूरत दिखाई देता है, चेहरे के जो एक्टिव सेल रहते हैं वह एक्टिव हो जाते हैं, डेड सेल्स रिपेयर हो जाती हैं और आपकी जो मृत कोशिकाएं रहती हैं दोस्तों वो जीवित हो जाती हैं रोज़ वाटर की मदद से, गुलाब जल की मदद से। इसके अलावा गुलाब जल आपके चेहरे से पिंपल्स, रिंकल्स, झुर्रियों की समस्या को ख़त्म करता है, डलनेस की समस्या को ख़त्म करता है और आपकी त्वचा को जवान बनाने में मदद करता है। तो आपको क्या करना है दोस्तों, आपको लगभग दो चम्मच के बराबर इसमें गुलाब जल को ऐड कर देना है और इस मिक्स को आप अच्छी तरीके से मिला दीजिए। बेसन, नमक और गुलाब जल को आप अच्छी तरीके से मिलाइएगा जिससे सभी चीज़ें आपस में अच्छी तरीके से मिल जाएं और इसका एक पेस्ट बन जाए। अब दोस्तों इस पेस्ट का इस्तेमाल कैसे करना है मैं आपको यह बताता हूँ। सबसे पहले आपको अपने चेहरे को धो लेना है पानी की मदद से और इस नुस्खे को अपने चेहरे पर अप्लाई करना है। अप्लाई करने के बाद पाँच मिनट तक हल्के हाथों से मसाज करनी है और आधे से एक घंटे के लिए इस पेस्ट को अपने चेहरे पे लगा रहने देना है। और जब ये सूख जाए तो इसे ठंडे पानी से धो लेना है और आप देखेंगे कि मात्र एक ही बार के प्रयोग से आपका चेहरा सुंदर दिखाई देने लगा है और सप्ताह में केवल इसका तीन बार ही आपको प्रयोग करना है। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो।